नमस्कार आप देख रहे हैं TNP News मैं हूँ आपके साथ दिपिका ओजा रोजगार के मुद्धे पर मोधी सरकार ने प्लान तयार कर लिया है बता दे कि केंद्र सरकार के विभागों और मंत्रयालेों में खाली पदों को भरने के लिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने Mission Mode में भरती अभियान चलाने के निर्देश दिये हैं प्रधान मंत्री कार्याले की ओड से दी गई जानकारी के मुताबिक केंद्र सरकार अगले डेड़ सालों में अपने विभन विभागों में 10 लाख भरतियां करेगी पीएम नरेंद्र मोदी ने सभी मंत्रालेओं और विभागों में मानव संसाधन की समीक्षा की है इसके साथ ही उन्होंने आदेश दिया है कि अगले डेड़ वर्षों में मिशन मोड में 10 लाक भरतियां की जाएं सभी विभागों को तेजी से कारिवाई करनी होगी जैसा कि विधानमंत्री का निर्देश साफ है कि तैंस समय में भरती प्रक्रिया को पूरा कर लिया जाए उत्रकंड विधानसभा का बजट सत्र आज से शुरू हो रहा है और पहले दिन ही विध्यमंत्री प्रेमचंद्र अगरवाल सदन के पटल पर वित्य वर्ष 2022 और 23 के लिए श वित्य वर्ष के लिए करीब 63,000 करोड रुपे के बजट के प्रस्ताव को मंजूरी दी थी विधानसभा सत्र के पहले ही दिन हंगामे के आसार है विपक शत्र ना कराये जाने के मुद्दे पर सदन में सरकार पर हमला बोल सकता है देश में रास्पती चुनाव को लेकर सामने आ रहा है लेकिन शरत पवार ने बयान दे कर तमाम अटकलों को वराम दे दिया है बता दे कि NCP की बैठक के दोरान शरत पवार ने कहा कि मैं रेस में नहीं हूं मैं राश्पती पत का उमीदवान नहीं हूं तमाहीं जुम्मी के नमाज के दिन देश भर में हिंसा भड़कानी की साज़िश के तार पाकिस्तान से जुड़ रहे हैं डिस्टल फॉरिंसिक रिसर्च एन अनलेटिक्स सेंटर यानी डी एफ आर एसी की नई रिपोर्ट में इस बात का दावा किया गया है कि पैगंबर दिये गए नुपुर्श शर्मा के विवादत बयान के बाद पाकिस्तान ने ट्वीटर के जरीए देश में हिंसा फैलाने की साज़िश रची है और बताया गया है कि पाकिस्तान में करीब 7000 से ज़ादा ट्वीटर अकाउंट फेक न्यूज फैला कर देश में दंगा कराने की साज़श का काम कर रहे हैं दिली में ट्राफिक को लेकर पुलिस ने एडवाइजरी जारी की है दिली ट्राफिक पुलिस ने बयान जारी कर कहा कि कृपया गोल मेथी जंक्षन, तुगलक रोड जंक्षन, क्लेरीजिस जंक्षन, क्यू पॉइंट जंक्षन, सुनेहरी मजज प्रित्वेराज रोड से आगे बसों की मुव्मेंट प्रतिबंदित रहेगी साथ ही पुलिस ने आगे कहा कि कृपया सुबह साथ से बारा बजे के बीच मोतिलाल नहरू मार्क अकबर रोड जनपत और मान सिंग रोड जाने से बचे विशेश विवस्था के चलते इन सडकों पर आवागमन नहीं हो सकेगा अब रोकों विस्तार से जानने के लिए हमारी वेबसाइट www.tnpnews.in पर विजिट करें धन्यवाद